हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक रहेगा ब्रेन। आज हम ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे और उसके स्ट्रक्चर और ब्रेन के पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो जो ब्रेन होता है वो बहुत ही लार्जेस्ट और मोस्ट कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है ह्यूमन बॉडी का। ह्यूमन बॉडी का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन है ब्रेन, और जो 100 बिलियन नर्व्स से भी ज़्यादा तंत्रिकाओं से मिलकर बना होता है। मतलब इसमें जो तंत्रिकाएँ हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं, जो कि कनेक्शंस को ट्रिलियंस में कम्युनिकेट करता है, जिसे सिनेप्सिस कहते हैं। तो इस टाइप से जो ब्रेन है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गन है। अब हम ये देख लेते हैं कि जो ब्रेन है वो उसके कितने भाग होते हैं। तो ब्रेन को मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किया गया है। तीन भाग होते हैं, fore brain, mid brain and hind brain. Fore brain मतलब अग्र मस्तिष्क, मिड ब्रेन मतलब मध्य मस्तिष्क, हाइंड ब्रेन मतलब पश्च मस्तिष्क। इस टाइप से इसके तीन भाग होते हैं। अब इसका वेट देख लेते हैं। जो ह्यूमन, जो एडल्ट ह्यूमन का ब्रेन होता है उसका वजन लगभग 1300 से 1400 ग्राम होता है और पाउंड में इसका वजन तीन पाउंड होता है। उसके बाद में और इसकी जो लंबाई होती है वो लगभग पंद्रह सेंट पंद्रह सेंटीमीटर लंबा होता है। और जो बच्चे होते हैं, मतलब कि जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं, उनका ब्रेन का वजन साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम होता है। तो इस टाइप से जो ह्यूमन का जो ब्रेन है वो तीन पाउंड होता है एक एडल्ट ह्यूमन का। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। What is the brain? The brain is a organ that's made up of the large mass of nerve tissues. जो ब्रेन होता है वो बहुत ही मात्रा में नर्व टिश्यूज से मिलकर बना होता है, जिसमें तंत्रिका तंत्रिके ऊतक पाए जाते हैं, जो कि स्कल में प्रोटेक्ट्स रहता है और जो बॉडी के बहुत ही मेजर बॉडी सिस्टम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Some of its main functions include, इसमें कुछ मेन फंक्शंस है, इसके मुख्य कार्य हैं। प्रोसेसिंग सेंसरी इंफॉर्मेशन, जैसे ये सेंसरी इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग करता है। Regulating blood pressure and breathing, blood pressure को रेगुलेट करता है और ब्रीदिंग को भी रेगुलेट करता है, नियंत्रित करता है। रिलीजिंग हार्मोन्स, हार्मोन्स को रिलीज़ करता है। ब्रेन में पिट्यूटरी ग्लैंड पाई जाती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन्स को रिलीज़ करती है, जो पूरी बॉडी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस टाइप से जो ब्रेन है वो हमारी बॉडी में पूरी बॉडी को बैलेंस करके रखता है और बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है बॉडी के पूरे बॉडी सिस्टम के लिए। ब्रेन के थ्री पार्ट्स होते हैं, fore brain, mid brain and hind brain. तो उसके अंतर्गत क्या क्या आता है, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं जो फोर ब्रेन है। फोर ब्रेन में सेरेब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस पाया जाता है। यह हाइपोथैलेमस, थैलेमस और सेरेब्रम से मिलकर बना हुआ होता है। और जो मिड ब्रेन है वो बीच में पाया जाता है, यह ब्रेन स्टेम के अंतर्गत आता है। ब्रेन स्टेम में मिड ब्रेन और हाइंड हाइंड ब्रेन दोनों आते हैं। हाइंड ब्रेन में pons varolii, medulla oblongata, और सेरेबेलम प्रेजेंट होता है। उसके बाद में नीचे की तरफ स्पाइनल कॉर्ड पाया जाता है, इसमें सेरेब्रल कॉर्टेक्स पाया जाता है ऊपर की तरफ, और इसमें एक ग्लैंड पाई जाती है पिट्यूटरी ग्लैंड, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है, जो कि ग्रोथ हार्मोन्स को भी रिलीज करती है। Human brain is the central organ. जो ह्यूमन ब्रेन होता है वो नर्वस सिस्टम का सेंट्रल ऑर्गन है, मतलब कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, केंद्र बिंदु कहा जाता है जिसे, और स्पाइनल कॉर्ड मिलकर सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाते हैं। इस जो ब्रेन होता है वो उसमें the brain consist of cerebrum and brain stem cerebellum. तो जो ब्रेन है वो सेरेबेलम, ब्रेन स्टेम और सेरेब्रम से मिलकर बना होता है। It controls most of the activities. तो यह ज़्यादातर बॉडी की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। Processing, integration, coordinating of information it receive the sense organs. तो यह जितनी भी इंफॉर्मेशंस होती हैं उनको कोऑर्डिनेट करता है और बॉडी को इंफॉर्मेशन, सेंस ऑर्गन को इंफॉर्मेशंस देता है और उसके उसके अनुसार यह इंस्ट्रक्शंस सेंड करता है पूरी बॉडी में। जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं ना उसके अनुसार यह इंस्ट्रक्शंस देता है, निर्देश देता है बॉडी को। The brain is contains in and protected by the skull bones of the head. तो ये हेड हेड की जो स्कल बोन्स होती हैं उनके अंदर सुरक्षित रहता है। अब अच्छे से देख लेते हैं। सेरेब्रम, सेरेब्रम यहाँ पर प्रेजेंट होता है, सबसे ऊपर दिख रहा है सेरेब्रम, और यहाँ पे नीचे ब्रेन स्टेम है। यहीं पर ये जो येलो कलर का है इसे सेरेबेलम कहते हैं। तो जो हमारा ब्रेन है वो तीन भागों से मिलकर बना होता है, सेरेब्रम, सेरेबेलम और brain stem. The brain is made up of many specialized areas that work together. जो ब्रेन है वो बहुत ही स्पेशलाइज्ड एरिया से मिलकर बना होता है जो एक साथ वर्क करते हैं। The cortex is outermost layer of brain cells. Thinking and voluntary movements begin in the cortex. जो कॉर्टेक्स है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है, इसमें थिंकिंग और वॉलेंट्री मूवमेंट्स होते हैं, यहीं से स्टार्ट होते हैं। The brain stem is between the spinal cord and rest of the body, rest of the brain. तो जो ब्रेन स्टेम है वो स्पाइनल कॉर्ड और रेस्ट ऑफ ब्रेन के बीच में पाया जाता है। बेसिक फंक्शंस लाइक इसमें सामान्य फंक्शंस होते हैं, कुछ आधारित फंक्शंस होते हैं जैसे कि सांस लेना है, सोना है, इसके द्वारा कंट्रोल होते हैं। The basal ganglions are the cluster of structures in the central. The basal ganglions coordinates message between multiples other brain areas. तो जो बेसल गैंग्लियंस होते हैं वो मैसेज को कोऑर्डिनेट करते हैं ब्रेन के दूसरे एरियाज में, ये मैसेज को कोऑर्डिनेट करते हैं। The cerebellum is the base and back of brain. जो सेरेबेलम है वो बेस होता है ब्रेन का, बैक में पाया जाता है। The cerebellum is responsible for coordinations and balance. यह कोऑर्डिनेशंस और बैलेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब जो ब्रेन है उसमें गायरिस और सल्काइस पाई जाती हैं। ये ग्रे मैटर पाया जाता है और वाइट मैटर पाया जाता है। वाइट मैटर के उभरे हुए जो धसे हुए भाग होते हैं उन्हें सल्कस कहते हैं और जो उठे हुए भाग होते हैं उन्हें गायरस कहते हैं। इस टाइप से गायरस और सल्कस पाए जाते हैं ब्रेन में।
और इस जो ब्रेन है उसमें फोर लोब्स पाए जाते हैं, चार पिंड पाए जाते हैं, जैसे कि फ्रंटल लोब है, पेरिएंटल लोब है, ऑसिपिटल लोब है और टेम्पोरल लोब है। इस टाइप से टोटल फोर लोब्स पाए जाते हैं। The brain is also divided into several lobes. The frontal lobe are responsible for problem solving and judgment and motor functions. तो जो फ्रंटल लोब होता है वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए और जजमेंट करने के लिए, मोटर फंक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो parietal lobe measures sensation, handwriting and body position, या बॉडी पोजीशन और हैंड राइटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। The temporal lobe are involve with memory and hearing, या मेमोरी और हेयरिंग के लिए, सुनने के लिए और मेमोरी से रिलेटेड <clears throat> लोब्स होता है। The occipital lobe contains our brain's visual processing system. तो विजुअल प्रोसेसिंग सिस्टम मतलब कि विजुअल प्रोसेसिंग सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, मतलब किसी भी चीज़ को देखने से रिलेटेड ऑसिपिटल लोब वर्क करता है। इस टाइप से ये फोर लोब्स थे। आज का ये मेरा वीडियो था। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स को वीडियो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.